साथ्यों हमारे देश में ब्रस्टाचार की और देश वाच्छों को आगे बंडे से रोकने वाली दो बड़ी वज़े रही है एक सुविधाओं का अभाव और दूसरा सरकार का अनावश्यक दबाव लंबे समय तक हमारे हाँ सुविधाओं का अवसरों का अभाव बनाए रखा गया एक गैप एक खाई बढ़ने दी गई इसे एक अस्वस्त स्पर्धा शुरू हुई जिसमें किसी भी लाप को किसी भी सुविधाओं को दूसरे से पहले पाने की होड लग गई इस होड ने ब्रस्टा चार का इकोसिस्टिम बनाने के लिए एक पकारजे खाद पानी का काम किया राशन की दुकान में लाइन गैस कनेक्शन से लेकर सेलेंडर भरवाने में लाइन बील भरना हो एड़िशन लेना हो लैसंक लेना हो कोई पर्मिशन लेनी हो सब जगह लाइन इलाइन जितनी लंबे ब्रस्टा चार की जमिन उतनी ही सम्रद और इस तरह के ब्रस्टा चार का सबसे जादा नुकसान अगर किसी को उठाना पड़ता है तो वो है देश का गरीब और देश का मध्यमवर्ग जब देश का गरीब और मध्यमवर्ग अपनी उर्जा इनी संसाधनों को जुटाने में लगा देगा तो फिर देश कैसे आगे बढ़ेगा कैसे विक्सित होगा इसलिए हम बीते आठ वर्षों से अभाव और दबाव से बनी व्यवस्ता को बदलने का प्रयास कर रहे हैं डिमांड और सप्लाइए के गैप को भरने की कोशिश कर रहे हैं इसके लिए हमने कई रास्ते चुने हैं कि तीन प्रमुक बातों पर में ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा एक आधुनिक टेक्नलोजी का रास्ता दूसरा मूल सुविधाओं के सेचुरेशन का लक्ष और तीसरा आत्मन दिर्भरता का रास्ता अब जैसे रासन को ही लीजिए बीते आट वर्सों ने हमने पीडियेस को टेक्नलोजी से जोड़ा और करोड़ों फरजी लाभारतियों को सिस्टम से बहार कर दिया इसी प्रकार डिबीटी से अब सरकार द्वारा दिया जाने वाला लाभ सीधे लाभारतियों तक पहुंचाया जा रहा है इस एक कदम से ही अभी तक दो लाग करोड रुपय से अधिक गलत हाथों में जाने से बचा है दो लाग करोड रुपया कैश आधारीत अर्थ बवस्ता में गुश्खोरी काला धन यह डिटेक करना कितना मुश्किल है यह हम सब जानते हैं अब डिजिटल व्यवस्ता में लेंदेन का पूरा ब्योरा कहीं ज्यादा आसानी से उपलब्द हो रहा है गवर्मेंट इव मार्केट प्लेस जैम जैसी व्यवस्ता सरकारी खरीद में कितनी पारदर्सित आई है यह जो भी इसके साथ जूड रहे हैं उसका महत्तों समझ र है